देश भर में असामान्य बारिश के चलते मौसम कहीं गर्म तो कहीं सर्द चल रहा है। Delhi-NCR में बारिश का दौर जारी है। एनसीआर में बुधवार की सुबह तकरीबन 11 बजे शहर के अलग अलग इलाकों में बारिश दर्ज की गई। कई इलाकों में तो शाम तक रुक रुक कर बारिश होती रही, जिसके बाद राजधानी का मौसम खुशनुमा हो गया। वहीं बारिश के कारण तापमान में पाँच डिग्री की गिरावट देखने को मिली, जिस वजह से रात के समय हल्की ठंडक का भी एहसास होने लगा। Delhi में बीते बुधवार को हुई जोरदार बारिश के बाद मौसम विभाग ने आज गुरुवार के दिन तेज हवाओं के साथ साथ बारिश का Yellow Alert जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी में 35 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती हैं, जिससे मौसम खुशनुमा बना रहेगा। इस दौरान Delhi में न्यूनतम तापमान 23 डिग्री और अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। उत्तर प्रदेश में भी बीते कुछ दिनों से हो रही झमाझम बारिश से कई इलाकों में बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। कई जगहों पर बाढ़ के कारण घर डूब गए हैं। उत्तर प्रदेश में कानपुर, प्रयागराज और आसपास के जिलों में मंगलवार शाम से बुधवार सुबह तक रुक रुक कर हुई बारिश के दौरान कच्चे घरों और पेड़ गिरने की घटनाओं में दस लोगों की मौत हो गई। वहीं गंगा, यमुना, घाघरा, शारदा, सरयू नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। मौसम विभाग के अनुसार अभी UP में यागी चक्रवात का प्रकोप देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक इस पूरे सप्ताह उत्तर प्रदेश के अधिकांश इलाकों में झमाझम बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने तो उत्तर प्रदेश के 43 जिलों में बारिश के साथ ही वज्रपात की भी संभावना जताई है। मौसम विभाग के मुताबिक आज अलीगढ़, मथुरा, लखनऊ, अमेठी, आगरा और कानपुर समेत कई जिलों में भारी बारिश का अनुमान जताया है। मैदानी इलाकों की तरह पहाड़ी इलाकों में भी बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। मौसम विभाग ने उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, टिहरी और चमोली में पहले ही Yellow Alert जारी कर दिया है। राजस्थान में फिर से भारी बारिश का दौर शुरू हो गया है। मौसम विभाग ने भरतपुर, जयपुर और आसपास के इलाकों में बारिश को लेकर Alert जारी किया है। इसके अनुसार इन क्षेत्रों में भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है, जिससे जलभराव और यातायात प्रभावित हो सकता है। लोगों को सावधानी बरतने और आवश्यक सेवाओं को तैयार रखने की सलाह दी गई है। स्काईमेट वेदर के अनुसार अगले 24 घंटे के दौरान Uttarakhand, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और Himachal Pradesh के कुछ हिस्सों और Andaman and Nicobar द्वीप समूह में एक या दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। Haryana, Delhi, उत्तर पूर्वी राजस्थान, Tamil Nadu, Madhya Pradesh, उत्तरी महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश संभव है।